इसराइल हमास यूद के बीच अब इसराइली फौज राफा शहर में घुश चुकी है 12 माई 2024 को इसराइली एर फौर्स ने राफा शहर में लगातार एक घंटे तक हवाई हमले किये जिसका मनजर बेहद ही भयानक था इसराइली सेना का कहना है कि उसने अपनी इस एर स्ट्राइक में हमास के कई लड़ाकों को मार गिराया है लेकिन एक तरफ जहां आईडियफ राफा को दहला रही है वहीं दूसरी तरफ गाजा के अलग-अलग हिस्सों में आईडियफ को रोकने के लिए हमास और अन्य प्रतिरोधी संगटनों ने मोर्चा संभाल लिया है और आईडियफ को रफा शहर में घुशने से रोकने के लिए हमास लगातार हमले कर रहा है और इसी कड़ी में जबालिया कैम्प से लेकर अलग जायतून तक हमास आईडियफ पर आग बरसा रहा है लेकिन 12 माई 2024 को गाजा के प्रतिरोधी समूहों ने इसराइली सेना के खिलाफ एक बहुत बड़े और जटिल आपरेशन को अंजाम दिया है दर असल हमास की सेन शाखा अलकासिम ब्रिगेट ने पूरवी जबालिया कैम्प में आईडियफ पर बहुत बड़ा हमला किया है और इस हमले में उसने आईडियफ के 10 सेन वाहनों को उड़ाने का दावा किया है अलकासिम का कहना है कि उसने इस हमले में IDF के 9 मेरकावा टैंक और एक सैन्नेवाहन को तबाह कर दिया है इसके अलावा अलकासिम ने इसराइली सैनिकों के एक जमावडे पर भी हैवी मोटर दागे हैं दरसल एक ड्रोन की मदद से अलकासिम ब्रिगेट ने पहले तो काफी उंचाई से मेरकावा टैंक को निशाने पर लिया और फिर उसी ड्रोन ने इस मेरकावा टैंक पर रॉकेट गिरा दिये जिस से टैंक में जोरदार दो धमाके हुए इस पूरे हमले का अलकासिम ने एक वीडियो भी जारी किया है अलकासिम के मताबिक उसने अलमा भाओ के पास आईडियेफ के मेरकावा टैंक पर आलियासीन 105 रॉकेटों से हमला किया है और जब आईडियेफ के सैनिकों पर ये हमला हुआ तो वो अपनी जान बचाने के लिए एक बिल्डिंग की तरफ भागे थे और इस बिल्डिंग में पहले ही बूबी ट्रैप लगाया गया था जिसके धमाके में आईडियेफ के कई अधिकारियों समेथ सैनिकों की मौत की खबर है इसके अलावा जबालिया शहर के पूर्व में अलकासिम ने एक और जटेल उपरेशन को अंजाम दिया इस उपरेशन में अलकासिम ने इसराइली बक्तरबंद वहनों पर विस्फोटक डिवाइस और टेंडेम गोलों से हमला किया है साथ ही जबालिया के मजाया हॉल के पास अलकासिम ब्रिगेड ने इसराइल स्पेशल फोर्स पर टीबी जी गोलों से हमला किया है और इसी इलाके में आईडियाफ के चार मेरकावा टेंकों पर अलियासीन 105 रॉकिट्स भी दागे गए और जब ये हमला हुआ उसी वाक तालबाव में अलकासिम ने आईडियाफ पर अलियासीन 105 रॉकिट्स दाग दिये इस से इसराइली सेना के वहनों में आग लग गई और इसी इलाके में आईडियाफ के जमावडे पर भी हैवी मोटर गोलों से भीशन बंबारी हुई है पर सीधा हमला किया है और इस हमले के बाद अलकासिम ब्रिगेट ने मिरकावा टैंक पर एक और हमला किया जिसको लेकर अलकासिम ब्रिगेट का कहना है कि उसने पूर्वी जवालिया केम्प में आईडियाफ के पाँच मिरकावा टैंक पर अल्यासीन 105 रॉकिट्स दागे हैं और इनमें से एक टैंक में आग लग गई जिसकी वज़ा से चालक दल के सदस से या तो मारे गए या फिर घायल हो गए आपको बता दे कि अल्कासिम ब्रिगेट ने इन हमलों के कुछ वीडियोज भी जारी किये हैं जिनमें ये साफ दिख रहा है कि ये हमले कितने भीशन थे वहीं दूसरी तरफ अल्कुस ब्रिगेट ने पूर्वी जबालिया में एक मस्जिद के पास खड़े इसराइली टैंकों और आईडियाफ के जमावडे पर आरपीजी रॉकिट से हमला किया है वहीं दूसरी तरफ अल्कासिम ब्रिगेट का कहना है कि उसने नेटजरी मैक्सिस पर कई हैवी मोटर गोलों से हमला किया है और इस हमले के साथ ही अल्दीन ब्रिगेट ने भी इसी इलाके में इसराइली सेना पर भी शड़ हमला किया है झाल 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 झाल